ये जो आप वीडियो देख रहे हो जहाँ ये डॉग रॉड को बाइट कर रहा है, इसकी कहानी मैं आपको बताती हूँ। ये Stray dog है, ये खाने के लिए नहीं, घर में आने के लिए बोल रहा है। उस दिन हम लोग नाइट फीडिंग के लिए गए थे और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। कोई भी मौसम हो हम लोग को दे जाना तो पड़ेगा ही खाना देने के लिए। तो ये मेरा मेरे पीछे फॉलो करते करते मेरे घर तक आ गया। तो ये घर में आने के लिए बोल रहा था क्योंकि बारिश हो रही थी, तो मैं भी कुछ टाइम के लिए इसको घर में ले ली। लेकिन आप जानते ही हो मेरे हर घर के कोने कोने में कैट्स लोग रहती है, तो इसलिए मेरी भी मजबूरी थी, मेरा छोटा घर है तो मैं इसको ज़्यादा टाइम के लिए तो रख नहीं सकती थी घर में। और आप लोग भी जानते हो कि ये रिक्स है। देखो कैट्स भी फ्रेंडली नहीं है मेरी वाली भी डॉग के साथ में, क्योंकि वो पली बड़ी नहीं है। सब लोग डर रहे थे ये डॉग से, और डॉग भी रास्ते में पला बड़ा है तो ये भी फ्रेंडली नहीं है। मैं रिस्क नहीं ले सकती थी। देखो आ, क्या बात है क्या अभी अगर वो डॉग बाइट करेगा, आपको पता ही है कि वो बिल्ली का पूरा बॉडी फाड़ देगा, तो मेरे में हिम्मत नहीं था ऐसा सब देखने का। ये रिस्क है, वो कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है, लेकिन मैं इतने इतने लोगों का रिस्क नहीं ले सकती थी। तो मैंने बेहतर समझा उसको थोड़े टाइम के लिए रहने दी घर पे, मेरे ऑब्जर्वेशन में उसको सोने दी। उसके बाद में जैसी धूप आया मैंने बाहर रख दिया। मेरी भी मजबूरी समझो, मेरा मेरे पास जितना रिसोर्स है उतना ही मैं प्रोवाइड कर सकती हूँ।